एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं what is formal and informal organization के बारे में। इससे पहले मैंने इस चैप्टर के ऑलरेडी दो वीडियोस बना के रखे हैं, तो आप लोग वो वीडियो जा कर के पहले देख लीजिए, तो आप लोगों के बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं formal organization की। formal organization आखिर होता क्या है? तो जब मैनेजर जो है क्या करता है, Organizing का प्रोसेस करता है, ठीक है। जब मैनेजर Organizing का प्रोसेस करता है तो क्या होता है, organization स्ट्रक्चर क्या होता है, ऑटोमेटिक फॉर्म हो जाता है। तो organization स्ट्रक्चर जो है वो फॉर्म होता है, क्यों होता है? ताकि क्या हो सके कि सिस्टमेटिक वर्किंग हो सके और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो सके रिसोर्सेज का, इसी के लिए होता है। तो ऐसे टाइप के organization को हम लोग क्या बोलेंगे, formal organization बोलेंगे। यहाँ पे क्या होगा कि जब मैनेजर Organizing प्रोसेस कर रहा होगा तो उससे organization स्ट्रक्चर तैयार होगा और उस organization स्ट्रक्चर से क्या होगा कि जो काम है वो सिस्टमेटिक वे में होगा और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होगा रिसोर्सेज का, तो इसको बोला जाता है formal organization. Formal organization clearly sorry formal organization structure clearly spells out the job to be performed by each individual, the authority responsibility assigned to every individual, the superior subordinate relationship and the designation of every individual in the organization. This is a structure is created intentionally by the manager for achievement of organizational goal. तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि जो formal organization होता है वो क्या होता है, एक तरह का जॉब है जो कि हर इंडिविजुअल परफॉर्म करता है। जैसा कि हम लोग लास्ट वीडियो में भी देखे थे कि क्या होता है कि जो भी काम दिया जाता है, क्या जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, जो भी अथॉरिटी होता है, किसको क्या काम करना होता है, वो सारा कुछ क्या जॉब डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ होता है। तो ये सब चीज़ें क्या होती है, ये सब चीज़ अगर पता हो जाए तो क्या होगा कि जॉब जो है या जो काम है वो सिस्टमेटिक वे में चलते रहेगा। और यहाँ पे क्या हमको ये भी पता होता है कि किसका क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किसके पास क्या अथॉरिटी है, तो उससे क्या होगा, सुपीरियर सबॉर्डिनेट का रिलेशनशिप भी बनेगा और साथ ही साथ ये भी पता चलेगा कि तुम्हारा सॉरी डेजिग्नेशन क्या है, तुम सुपीरियर में आते हो, तुम सबॉर्डिनेट में आते हो, किस में आते हो, वो किस पे डिपेंड करेगा, अथॉरिटी पे डिपेंड करेगा। ज़्यादा अथॉरिटी हो है तो मतलब कि तुम एम्प्लॉयर हो, और कम अथॉरिटी है तो मतलब कि तुम एम्प्लॉय हो, उसके अंडर हो, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, ये मैनेजर के द्वारा इंटेंशनली क्रिएट किया जाता है। क्या होता है, मैनेजर के द्वारा इंटेंशनली formal organization को क्रिएट किया जाता है ताकि organization का भी जो गोल है उसको पूरा किया जा सके। तो इसके features की बात करें तो इस पॉइंट से हम लोगों को ये क्लियर हो गया होगा कि सबसे पहला कि ये इंटेंशनली क्रिएट होता है। ये कैसे क्रिएट होता है, इंटेंशनली ये क्रिएट होता है, इंटेंशनली। इसके बाद अगर बोले तो इसका मेन एम क्या होता है कि जो organization का गोल है उसको पूरा करने का। साथ ही साथ क्या होगा कि इसमें किसको क्या काम करना है क्या नहीं करना है वो सारा कुछ क्लियरली पता होगा, किसके पास क्या अथॉरिटी है, क्या किसका रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये सब चीज़ भी पता होगा। सुपीरियर सबॉर्डिनेट का जो रिलेशनशिप है वो भी यहाँ पे क्लियरली बता दिया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे स्केलर चेन ऑफ कम्युनिकेशन की भी बात की गई है। स्केलर चेन ऑफ कम्युनिकेशन मतलब कि जो हेड होगा, जाहिर से बात है मेरा जो भी एम्प्लॉयर होगा या जो मेरे से ऊपर पोस्ट पे होगा, हम उसको जा कर के क्या करेंगे, रिपोर्ट देंगे। यहाँ पे इस चीज़ को भी क्लियरली बता दिया जाता है। क्लियर है? इसके बाद हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं इसके एडवांटेज के बारे में। तो एडवांटेज क्या है? सबसे पहले सिस्टमेटिक वर्किंग। तो formal organization में क्या होता है, सबको सबका काम पता होता है, तो काम जो है वो सिस्टमेटिक वे में होते रहता है। नेक्स्ट है अचीवमेंट ऑफ organization ऑब्जेक्टिव। यहाँ पर हम लोग जैसे देखे थे कि formal organization क्यों इस्टेब्लिश किया जाता है मैनेजर के द्वारा, ताकि organization का जो ऑब्जेक्टिव है, जो गोल है, उसको पूरा किया जा सके। नो ओवरलैपिंग ऑफ वर्क, तो क्योंकि सबको पता है कि किसको क्या काम करना है, कौन किस डिपार्टमेंट के अंडर आता है, तो उससे क्या होगा कि जिसको जो काम मिला है वो काम वो करेगा, तो किसी भी तरह का यहाँ पे ना ओवरलैपिंग होगा ना डुप्लीकेशन होने का चांस रहेगा। नेक्स्ट है कोऑर्डिनेशन। यहाँ पे क्या होता है, कोई भी काम होता है अलग अलग डिपार्टमेंट्स में कोऑर्डिनेशन के साथ होता है, चाहे सेल्स डिपार्टमेंट हो, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हो या मार्केटिंग डिपार्टमेंट हो या परचेज डिपार्टमेंट हो, जो भी हो, सारे डिपार्टमेंट में क्या होता है, कोऑर्डिनेशन होता है, तभी जा करके क्या होगा, organization का गोल पूरा हो पाएगा। नेक्स्ट है creation of chain of command. इसमें क्या होता है कि हमको पता चलता है कि हमको किसको रिपोर्ट करना है या कौन हमको आ करके रिपोर्ट देगा, कौन किसका सुपीरियर है, कौन किसका सबॉर्डिनेट है, ये सब चीज़ें यहाँ पे क्या होती है, क्लियरली डिफाइंड रहती है। मोर एम्फेसिस ऑफ वर्क, यहाँ पे सिर्फ काम पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, ना कि कोई इंटरपर्सनल रिलेशन पे या किसी के पर्सनल लाइफ में यहाँ पे क्या किसका साइकोलॉजिकल नीड है या किसी भी चीज़ पे यहाँ पे ध्यान नहीं दिया जाता है, सिर्फ काम काम काम, बस यही चीज़ है यहाँ पे। क्लियर है इसका एडवांटेज। नेक्स्ट इसका डिसएडवांटेज है डिले इन एक्शन। अब डिले इन एक्शन क्यों होगा भाई? क्योंकि हमको सिर्फ मेरा एक बॉस है, क्योंकि हम एम्प्लॉई है अगर मान लो, तो मेरा सिर्फ एक ही बॉस है, हम सिर्फ एक ही जन को रिपोर्ट कर सकते हैं। तो उस चीज़ में क्या हो सकता है, हमको कोई भी डिसीजन लेना हो तो जाहिर सी बात है हमको अपने बॉस से पूछ करके लेना पड़ेगा। तो उस चीज़ में क्या होता है, काम करने में थोड़ा डिले हो जाता है। Ignore social need of employee, जैसा कि हम बताए थे सिर्फ काम काम और काम, तो सो एम्प्लॉय का सोशल नीड क्या है उसको पूरी तरह से इग्नोर किया जाता है। एम्फेसिस ऑन वर्क ओनली, सिर्फ क्या है, काम पे यहाँ पे ध्यान दिया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पे informal organization. Next type of organization जो है वो है informal organization. तो informal organization में क्या होता है कि क्या होता है, जैसे मान लीजिए अलग अलग एम्प्लॉयज़ हैं, काम कर रहे हैं एक organization में, उनको अलग अलग क्या है, जॉब पोजीशन है। अब काम करते करते वो क्या हो सक जाते हैं, एक एम्प्लॉय जो है दूसरे एम्प्लॉय के साथ इंटरेक्ट होते हैं, एक दूसरे के साथ सोशल और फ्रेंडली ग्रुप्स बनाते हैं organization में। तो ये जो सोशल और फ्रेंडली ग्रुप बनता है एक organization में, उसको बोला जाता है informal organization. मतलब कि कोई एम्प्लॉय है मान लीजिए, ठीक है, दो तीन एम्प्लॉयज़ हैं, ए बी और सी, ये लोग क्या कर रहे हैं, एक organization में काम कर रहे हैं। अब काम करते करते क्या हुआ, ये इससे भी इंटरेक्ट हुआ, ये इससे भी इंटरेक्ट हुआ, ये क्या हुआ, इससे भी और इससे भी इंटरेक्ट हुआ। तो इंटरेक्ट होने से क्या हुआ, तीनों के बीच में एक इंटरपर्सनल रिलेशन बना, एक ग्रुप बना, फ्रेंडली ग्रुप बना लोगों के बीच में, तो उसी को बोला जाता है informal organization स्ट्रक्चर। तो जो informal organization स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाता है। यहाँ पे मैनेजर अपने से इंटेंशनली क्या होता है उसको क्रिएट नहीं करते, ये ऑटोमेटिक क्या होता है, क्रिएट हो जाता है, ताकि क्या हो सके कि जो एम्प्लॉयज़ है उनको साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन मिल सके। ठीक है, तो जो informal organization होते हैं बेसिकली क्या होता है, formal organization पे डिपेंड करते हैं कि अगर formal organization ही नहीं होगा तो वो लोग को कोई जॉब पोजीशन नहीं होगा, जॉब पोजीशन नहीं होगा तो वो क्या होगा, एक organization में नहीं होगा, एक organization में होंगे ही नहीं तो कोई किसी भी तरह से इंट्रैक्शन नहीं होगा, और इंट्रैक्शन नहीं होगा तो informal organization जो है वो स्टैब्लिश नहीं हो पाएगा। तो informal organization के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है formal organization का होना, जहाँ पे वो लोग आपस में क्या कर सके, इंटरेक्ट कर सके और फ्रेंडली ग्रुप बना सके। क्लियर है। इसके बाद नेक्स्ट इसका है फीचर्स। इसका फीचर्स की बात करें तो क्या ये ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाता है, इसको इंटेंशनली जो है बनाना नहीं पड़ता है। नेक्स्ट है कि ये साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन के लिए होता है एम्प्लॉयज़ का। इसका कोई भी पाथ जो है वो फिक्स नहीं होता है कि हमको इसी को जा कर के रिपोर्ट करना है या इसके पास ये अथॉरिटी, हम इसी को कम्युनिकेट कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं होता है। और जो इन्फॉर्मेशन है वो किसी के भी द्वारा किसी को भी दिया जा सकता है। इसके बाद हम लोग बात करें तो ये बेसिकली क्या होता है, formal organization पे डिपेंड करता है। अब बात करते हैं इसके एडवांटेज के बारे में कि आखिर इसका क्या क्या एडवांटेजेस हो सकता है। तो सबसे पहला है फास्ट इन्फॉर्मेशन, ये फास्ट है। फास्ट कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन फास्ट कैसे होगा कि कोई भी किसी को भी जा करके यहाँ पे कम्युनिकेट कर सकता है, किसी को भी कुछ भी रिपोर्ट दे सकता है, इन्फॉर्म कर सकता है, तो कम्युनिकेशन यहाँ पे क्या होगा, फास्ट हो जाएगा। फिर यहाँ पे फुलफिल सोशल नीड्स, जाहिर सी बात है साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन मिल रहा है तो उन लोगों के सोशल नीड्स को भी यहाँ पे पूरा किया जा रहा है। इसके बाद है करेक्ट फीडबैक। तो informal स्ट्रक्चर से क्या होगा कि यहाँ पे एम्प्लॉयज़ के द्वारा करेक्ट फीडबैक दिया जाएगा, जो भी पॉलिसीज़ है या जो भी प्लान्स है उस चीज़ को ले करके। क्लियर। नेक्स्ट इसके बाद बात करते हैं इसके डिसएडवांटेज के बारे में। तो स्प्रेड र्यूमर्स, सर्वे में एक माना गया कि जो 75% इन्फॉर्मेशन जो informal organization में पास होते हैं वो क्या होते हैं, सिर्फ और सिर्फ र्यूमर्स होते हैं, जिसके थ्रू क्या होता है, जो एम्प्लॉयज़ होता है वो मिसलीड हो जाता है। नो सिस्टमेटिक वर्किंग, यहाँ पे कोई भी तरह का सिस्टमेटिक वर्किंग नहीं है क्योंकि कोई भी किसी को रिपोर्ट कर सकता है, कोई कुछ भी काम कर सकता है। तो उससे क्या होता है कि organization जो है वो स्मूथली रन नहीं करता है। मे ब्रिंग नेगेटिव रिजल्ट। और जैसे कि देखें कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या होता है, रूमर्स स्प्रेड होता है। रूमर्स स्प्रेड हो रहा है तो एम्प्लॉयज़ क्या हो रहा है, मिसलीड हो रहा है। मिसलीड होने के कारण क्या होता है, organization को एक नेगेटिव रिजल्ट मिलता है। इससे क्या होता है, organization पे इम्पैक्ट पड़ता है इस चीज़ का। मोर एम्फेसिस और इंडिविजुअल इंटरेस्ट। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, काम को कम ध्यान दिया जाता है, बहुत कम ध्यान दिया जाता है और जो साइकोलॉजिकल नीड है या इंडिविजुअल नीड अगर बोले तो उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। जैसे कि उस formal में था कि सिर्फ काम काम काम, यहाँ पे क्या है सिर्फ इंडिविजुअल इंटरेस्ट के बारे में। तो अब इतना ज़्यादा डिफरेंस तो हम लोग पहले ही कर चुके हैं, तो एक formal और informal के बीच में डिफरेंस भी जान लेते हैं कि क्या-क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं तो ये क्या होता है, प्लान्ड वे में इसको बनाया जाता है, इंटेंशनली बनाया जाता है, और informal जो है उसको इंटेंशनली नहीं बनाया जाता है। इसका पर्पस formal जो है, formal organization, उसका मेन पर्पस होता है कि organization के गोल को अचीव करना। informal का होता है साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें कि formal organization में मेंबर्स का बिहेवियर जो है वो एम्प्लॉयर या जो मैनेजर होते हैं उस पर डिपेंड करता है, जबकि informal में ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर बात करें जो अथॉरिटी की, तो अथॉरिटी क्या है, formal में टॉप टू बॉटम होता है कि जो ऊपर लेवल पे है, टॉप लेवल पे उसके पास ज़्यादा अथॉरिटी और जो लेवल, लोअर लेवल पे उसके पास सबसे कम अथॉरिटी, पर informal में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो इसमें क्या होता है, formal में सुपीरियर सबॉर्डिनेट का रिलेशनशिप यहाँ पे होता है, पर ऐसा यहाँ पे कुछ भी नहीं है कि हम चाहे तो किसी के साथ भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, कोई सुपीरियर नहीं, कोई सबॉर्डिनेट नहीं, सब क्या है एक बराबर यहाँ पे है। क्लियर है? तो ये था कुछ डिफरेंसेस formal और informal के बीच में। आई होप आपको सारी बातें क्लियर हो गई हो। किसी भी तरह का डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू।